एक मूर्ति मुझे भी अगर राम जी की मिल जाए तो मैं मैं भी रखना चाहूंगी।
हमारे साथ पाकिस्तान के साथ बड़ी सख्त ज्यादती हुई है।
तीसरी तरफ भारत की जो है हमेशा शरारत में मौजूद है वहाँ से।
नेशनलिज्म होता है, मैं जाऊंगा, मैं भारत की तरक्की का बायस बनूंगा।
कि अयोध्या में क्या है, श्री राम लल्ला की जो मूर्ति है, आइडल है, उनको वहां पर देखना, निहारना, उनको पूजा करना तो बहुत ही ऐतिहासिक है।
लेकिन रास्ता जो है वो यही है कि बैठ के हमसाया मुल्क हैं, हम हमेशा हमसाए रहेंगे और हमारे बड़े एक पुराने ताल्लुकात हैं उनके साथ, नस्ल दर नस्ल चलते आ रहे हैं।
हम ना शाम हैं, ना इराक हैं, ना हिंदुस्तान है, ना अफगानिस्तान है और ना ही कोई यमन या लबनान है। हम पाकिस्तान हैं।
क्योंकि वो भी घुस के मारते हैं हमारे यहाँ और बहुत नुकसान पहुंचाया है।
एक दिल को ठेस पहुंचती थी जब भी वहां जाते थे। तो मुझे लगता है अब जो ये श्री राम जन्मभूमि मंदिर वहां पर बना है अयोध्या में, ये एक बहुत बड़ा पिलग्रिमेज सेंटर बनेगा। मुझे लगता है कि हिंदुस्तान में, भारत में ये एक सबसे बड़ा पिलग्रिमेज सेंटर बनेगा।
कि इस वक्त मुल्क की सूरत हाल आपको पता है कि सर तीन बॉर्डर्स में एक तरफ दहशतगर्दी है टीटीपी की।
दोस्तों, कल के दिन 22 जनवरी को रामलला पधार चुके हैं अयोध्या में और इसकी खुशी भारत ही नहीं पूरी दुनिया ने मनाई है। और भारत के अंदर तो आपने देखा कि हर घर भगवा झंडा लहरा रहा है और पूरी दुनिया अब भगवामयी होती हुई दिख रही है। इवन पाकिस्तानी पत्रकार कहने लगे हैं कि हमें भी राम की मूर्ति चाहिए ताकि हम उसे अपने घर में रख सकें। और साथ ही साथ पाकिस्तान अब राम जी का नाम लेकर भारत के साथ अपने रिश्ते सुधारना चाहता है, लेकिन भारत को इसकी कोई पड़ी नहीं है कि पाकिस्तान क्या चाहता है। पाकिस्तान जब तक अपने बॉर्डर पे दहशतगर्दी खत्म नहीं करता, अपने देश में आतंकवादी खत्म नहीं करता, तब तक पाकिस्तान से दोस्ती नहीं हो सकती है।
अयोध्या की, उत्तर प्रदेश की और भारत की इकोनॉमी में भी बहुत ज्यादा मदद करेगा, क्योंकि दुनिया भर से जो सैलानी हैं, टूरिस्ट हैं और जो पिलग्रिमेज भी करना चाहते हैं, वो जरूर चाहेंगे ये देखना कि अयोध्या में क्या है, श्री राम लल्ला की जो मूर्ति है, आइडल है, उनको वहां पर देखना, निहारना, उनको पूजा करना तो बहुत ही ऐतिहासिक है। प्रधानमंत्री मोदी ने खुद जो एक प्राण प्रतिष्ठा के कार्यक्रम के लिए एक बहुत रिगरस शेड्यूल, डिसिप्लिन शेड्यूल रखा है कई दिनों तक, वो फास्ट भी कर रहे हैं। वो पूरे भारतवर्ष में अलग-अलग मंदिर, तमिलनाडु हो या बाकी जगहें हैं, वहां पर जा रहे हैं, वहां पर सफाई कर रहे हैं, आराधना कर रहे हैं। तो ये एक बहुत ही ऐतिहासिक फैसला है और कई सौ सालों तक जो है इसकी गुनगुनाहट, इसकी वाइब्रेशंस चलती रहेंगी।
आपको लगता है कि उधर हर रिलीजन के लोग जा सकेंगे, सबको परमिशन होगी मंदिर को विजिट करने की, या कोई खास ऐसा ऐसा कोई पाबंदी होगी कि नहीं, अगर कोई किसी और रिलीजन के हैं तो आप विजिट नहीं कर सकते?
देखिए, श्री राम तो सबके हैं।
हम्म।
श्री राम सिर्फ हिंदुओं के नहीं है, श्री राम तो सबके हैं। तो ज्यादातर जो हमारे मंदिर हैं हिंदुस्तान में या बाहर भी कहीं पर हो, वहां पर तो पूरी इजाजत है कि कोई भी धर्म का व्यक्ति हो। इनफैक्ट मैं आपको बता दूं कि जो श्री राम जन्मभूमि का केस हाई कोर्ट में और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट में चल रहा था, उसमें जो दूसरे वक्ता थे मुस्लिम पक्ष से, एक मुस्लिम लॉ पर्सनल लॉ बोर्ड भी था, लेकिन इकबाल अंसारी थे, और इकबाल अंसारी को भी न्योता दिया गया है श्री राम जन्मभूमि ट्रस्ट के द्वारा। तो ये कहलाता है और ये दिखलाता है कि हिंदुस्तान भारत कितना सेक्युलर है, कितना डेमोक्रेटिक वैल्यूज में बिलीव करता है। और जो प्रधानमंत्री मोदी भी कहते आए हैं, सबका साथ सबका विकास, ये बीजेपी या मोदी का ही सिर्फ नारा नहीं है। भारत के जो लोग हैं, चाहे वो किसी भी आइडियोलॉजी से आते हों, किसी पॉलिटिकल पार्टी से आते हों, किसी भी वक्तव्य से आते हों, किसी भी रीजन से आते हों, किसी भी धर्म को मानते हों, वो सब इसमें आस्था में बिलीव करते हैं कि श्री राम सबके हैं और हम सबको आगे लेके चलना चाहिए। और ये एक सेक्युलर इंडिया का एक बहुत बड़ा एक एग्जाम्पल है कि मुस्लिम पक्ष ने भी इस वर्डिक्ट का सम्मान किया और बोला कि मस्जिद भी कहीं दूसरी जगह बनाई जाएगी और श्री राम का मंदिर, क्योंकि एक हिस्टोरिकल कनेक्शन है इसमें, बाबर ने जैसे वहां पर जाति की और उसके बाद वहां पर डिस्ट्रक्शन हुआ, डेसिक्रेशन हुआ और फिर वहां पर मस्जिद हुई। चलिए, वो तो इतिहास है, लेकिन अब सब मिल बांट के वहां पर लोग जाएंगे, मिल के जाएंगे और कोई भी ऐसा व्यक्ति या ऑर्गेनाइजेशन या देश भारत के बाहर कोशिश करने की क्षमता रखता है कि हम कुछ वहां पर लोगों को आपस में भड़काएं या फिर वायलेंस करें या टेररिज्म फैलाएं, ये हिंदुस्तान, हिंदुस्तान की सिक्योरिटी एजेंसीज, हिंदुस्तान की सरकार, हिंदुस्तान के लोग बर्दाश्त नहीं करेंगे और होने भी नहीं देंगे।
बिल्कुल, ऐसा होना भी नहीं चाहिए, बल्कि मैंने तो खैर एक जगह बता भी रखा है कि ट्वेंटी सेकेंड को मेरे घर पे लंच होगा और जो हिंदू कम्युनिटी यहाँ रहती है इस्लामाबाद रावलपिंडी में, मैंने मैंने उनको बुला रखा है।
जी।
तो लेकिन मैं जैसे जैसे इन चीज़ों को आगे लेके चलती हूँ, मुझे नई नई चीज़ें पाकिस्तान की मुझे ही पता लग रही होती हैं जो मुझे बहुत अजीब लगती हैं। मैंने आज कांटेक्ट किया, उनमें से एक, एक जो थे जिन्होंने सबको लेकर आना है, मैंने उनसे कहा कि एक मूर्ति मुझे भी अगर राम जी की मिल जाए तो मैं मैं भी रखना चाहूंगी अपने, मतलब यहाँ सेट पे रखूंगी या उस दिन जिस दिन है ट्वेंटी सेकेंड को।
जी। जी।
तो बड़ा मुझे हैरत हुई, कहने लगी यहाँ नहीं मिलती और वो हम सिंध में कहीं से कभी मंगा लेते हैं और यहाँ है ही नहीं। तो बहुत मुझे तो सरप्राइजिंग लगा, अजीब सी बात लगी कि यहाँ पे हिंदू कम्युनिटी है लेकिन उनके लिए मतलब मूर्ति वगैरह अवेलेबल नहीं है, अगर वो लेना चाहें उनको कहीं सिंध से कहीं जाके लेना पड़ता है।
देखिए, वही प्राण प्रतिष्ठा हो रही है तो मैं पाकिस्तान के खिलाफ या कुछ ऐसा इसमें नहीं बोलना चाहता, लेकिन मैं ये जरूर कहूंगा कि एक बहुत ही माइनॉरिटी कम्युनिटी हिंदूज की है, चाहे हम सिंध की बात करें, घोटकी की बात करें, हम हिंगलाज माता मंदिर की बात करें बलूचिस्तान में, या फिर मेरा खुद का जो कश्मीर में शारदा मंदिर है, जो अभी पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में है, और हाल ही के हफ्तों में खबर आई कि पाकिस्तान आर्मी उस एरिया को कब्जा करना चाहती है क्योंकि बहुत ही ब्यूटीफुल एरिया है और वहां पर रेलिक्स हैं।
हुँ।
तो मुझे नहीं पता वो लोग क्या करना चाहते हैं, लेकिन जो लोकल कम्युनिटी है शारदा की वहां पर, वो चाहती है कि मंदिर का निर्माण हो, लोग वहां पर आए, चाहे वो भारत से हों, दुनिया भर से हों, और वहां भी एक जो है पिलग्रिमेज टूरिज्म बड़े, और मैं इनफैक्ट तारीफ करता हूं लोकल्स की, जिसमें तनवीर हैं, बहुत सारे लोग हैं वहां पर जो कोशिश कर रहे हैं कि शारदा जो सौ साल पुराना वहां पर हमारा है और एक लर्निंग सेंटर है, मैं कहूंगा दुनिया की एक सबसे पुरानी यूनिवर्सिटी वहां पर पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में वहां रही, जहां आदि शंकराचार्य भी गए।
हुँ, हुँ।
तो अगर पाकिस्तान की सरकार उसके लिए कुछ करे, कई साल पहले जब करतारपुर हुआ था, एक मेरे बीबीसी के मित्र हैं रविंद्र सिंह रॉबिन, उन्होंने इमरान खान को पूछा था, क्योंकि मैंने उनको बताया कि आप इनसे जरूर पूछिएगा, तो उन्होंने इमरान खान को लाइव प्रेस कॉन्फ्रेंस में पूछा कि करतारपुर तो आपने किया, क्या शारदा पर भी आप कदम उठाएंगे? तो तब उन्होंने कहा कि बिल्कुल जरूर, अगर हिंदुस्तान की तरफ से ऐसा कुछ आता है तो उस पर जरूर गौर किया जाएगा। तो मुझे लगता है कि ऐसा रिलीजियस टूरिज्म जरूर होना चाहिए। उर्स के ऊपर, अजमेर के ऊपर, हिंगलाज माता के ऊपर, करतारपुर के ऊपर बहुत सारे ऐसे पिलग्रिमेज जो है एनुअल हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान होते हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वहां पर थोड़ा माइंडसेट अलग है। वहां पर मूर्ति की जो है जो पूजा होती है उसमें बिलीफ नहीं है, तो बहुत सारे ऐसे केसेस भी हमने देखे हैं कि चाहे वो हिंदू हों, क्रिश्चियन हो, सिख हों, इवन अहमदिया हों, ब्लास्फेमी के ऊपर उनके खिलाफ अनफॉर्चुनेटली किए जाते हैं और बहुत ही ज़्यादती होती है। I hope कि एक बेटर सेंस प्रिवेल हो और जो ज़्यादती होती है वो ख़त्म हो। अ, मेरे भी बहुत सारे मित्र हैं हिंदू, क्रिश्चियन, मुस्लिम पाकिस्तान के, और अ, वो भी अ, मतलब बहुत ही इंटरेस्टिंगली इस सिचुएशन को और जो श्री राम का प्राण प्रतिष्ठा है उसको देख रहे हैं। तो I am sure कि आप भी एक्साइटेड हैं कि ये भाई हो क्या रहा है, और क्योंकि हम लोग भी एक्साइटेड है, हमारी लाइफ टाइम में हमने कभी सोचा नहीं था कि ऐसा कभी होगा, लेकिन बहुत ही ऐतिहासिक फैसला है।
दोस्तों, पाकिस्तान के साथ रिश्ते तो बिल्कुल भी नहीं सुधर सकते जब तक पाकिस्तान बॉर्डर पे अपने दहशतगर्दी को खत्म नहीं करता। लगातार दहशतगर्दी पाकिस्तान ने शुरू की है और भारत में इंस्टेबिलिटी पैदा करने के लिए लगातार कोई ना कोई कोशिशें वो करता रहता है और इसी का खामियाजा उसे भुगतना पड़ रहा है। दोस्तों, आप देखेंगे आने वाले समय में जिस तरह से अयोध्या में रामलला का प्राण प्रतिष्ठा हुई है, अयोध्या में रामलला पधारे हैं, इससे अयोध्या और यूपी का कायाकल्प होने वाला है। अयोध्या में खास तौर पे सेलिब्रिटीज ने अपना आना जाना शुरू कर दिया है और दुनिया अब अयोध्या घूमने जरूर आएगी। दोस्तों, ये वो भारत है जहां पे रामलला के प्राण प्रतिष्ठा में मौलवी जी को भी बुलाया गया और मौलाना को भी बुलाया गया। साथ ही साथ ऐसे लोगों को भी बुलाया गया जो कि रामलला से जुड़ना चाहते हैं, जो अपनी जड़ों को सनातन से जोड़ना चाहते हैं। पाकिस्तान खुद भी कहता है कि वह भारत से जुड़ना चाहता है क्योंकि वह सनातनी थे। इवन सऊदी अरब ने कहा कि वो भी अब अपने देश में रामायण और महाभारत पढ़ाएगा बच्चों को स्कूल्स में, जो कि एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटीज में शामिल होगा। दोस्तों, जो कि आलम इस्लाम है सऊदी अरब, वो क्यों अपने देश में सनातन की शिक्षा देना चाहता है? क्योंकि सभी को पता है कि सनातन एक संदेश देता है शांति का, और शांति आपको सनातन धर्म में ही मिल सकती है, ऐसा पाकिस्तान की मीडिया ने खुद कहा है। आपने इस रिएक्शन वीडियो में देखा कि किस तरह से पाकिस्तान के लोग लगातार राम मंदिर को लेकर टिप्पणी करते रहे हैं, लेकिन वहीं कांग्रेस की बात करें तो कांग्रेस ने पिछले दो दशकों में इतनी बार अड़ंगे लगाए हैं कि राम मंदिर ना बन सके। चौदह चौदह वकीलों को सोनिया गांधी जी ने हायर किया था ताकि राम मंदिर का जो उद्घाटन है या फिर राम मंदिर का डिसीजन ना निकले हिंदुओं के फेवर में, लेकिन रामलला को आना था, रामलला पधारे हैं और भारत का कल्याण करने, भारत को सबसे बड़ी इकोनॉमी और भारत को विश्व गुरु बनाने में रामलला अब भारत की मदद करेंगे। हालांकि मदद पहले से करते आए हैं, लेकिन अब उनको 500 साल बाद जगह मिल चुकी है अयोध्या में और इससे पूरे भारतवर्ष में उल्लास का माहौल दिख रहा है। I hope आपने ये वीडियो एंजॉय किया। मैं आपको मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you. जय हिंद, जय भारत।